LALCHI RASOI में फूड लवर्स का स्वागत है। आज हम अपने रसोई में बना रहे हैं गुड़ और नारियल का लड्डू। इसे gurernarkelnaru भी बोलते हैं, जो बंगाल में बहुत फेमस है। दुर्गा पूजा के बाद lakkhipuja आता है, जो कि 9 तारीख को है। उसके लिए ये लड्डू ज़रूर से बनाया जाता है। इसके लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं 2 नारियल। यहाँ पर मैं 2 नारियल का बना रही हूँ। नारियल को हम फोड़कर उसको इस तरह से हम ग्रेट करेंगे। अगर आपके पास इस तरह का ग्रेट करने वाला नहीं है तो आप तो आप कद्दूकस करने वाले से नारियल को कद्दूकस करके और उसको थोड़ा सा मिक्सी में चलाकर महीन कर सकते हैं। इससे बहुत अच्छा ग्रेट होता है, एकदम सॉफ्ट नारियल निकलता है और बारीक भी होता है। हम इसको अंदर तक नहीं ग्रेट करेंगे, नहीं तो इसके काले वाले पार्ट्स भी निकल जाएंगे। इस तरह से बहुत ही सॉफ्ट ग्रेट हुआ है। इस तरह से मैं चारों नारियल को ग्रेट कर लूँगी। अब इसे हम नापेंगे। यहाँ पे मेरा 2 कप नारियल हो रहा है। यहाँ पे कुछ काले पार्ट्स आ गए हैं, उसको मैं निकाल दूँगी। 2 कप नारियल में हम यहाँ पर 1 कप और 1/4 कप गुड़ डालेंगे। इस मेजरमेंट से आप लड्डू बनाएंगे तो बहुत ही परफेक्ट लड्डू बनेगा। इसमें ना मीठा ज़्यादा होगा और ना ही कम होगा। इस तरह से आप इस नाप से ही लड्डू बनाइए। अब मैं नारियल और गुड़ को दोनों को हाथ से अच्छी तरह मिला दूंगी और मिलाकर इसको 5 से 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे, जिससे इसमें जो पानी है वो रिलीज़ हो जाए। देखिए यहाँ पे कुछ पानी रिलीज़ हो गया है। अब चलिए इसको हम गैस पर चढ़ाते हैं और गैस पर चढ़ा के हम इसे भूनेंगे। 2-3 मिनट हम इसे हाई फ्लेम में भूनेंगे, फिर इसका फ्लेम हम लो कर देंगे और लो फ्लेम में इसे भूनेंगे, नहीं तो गुड़ जल जाएगा। इस तरह से बबल्स आ गए हैं। इसको थोड़ा और भूनेंगे और पानी जब सूख जाए तो इसे बंद कर देंगे, इसे ज़्यादा ना भूनें। जब नारियल कढ़ाई छोड़ने लग जाएगा तो आप समझ जाइएगा कि आपका नारियल लड्डू के लिए तैयार है। अब इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे। अगर गुड़ को आप ज़्यादा भून लेंगे तो इसका स्वाद कड़वा हो जाएगा और इसमें जले का स्वाद आने लगेगा, इसलिए इसको भूनने के समय आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे हमारा नारियल हो गया है, देखिए साइड पूरा छोड़ दिया है। अब इस स्टेज में इसे बंद कर देंगे, इसे ज़्यादा नहीं भूनेंगे, नहीं तो इसमें कड़वापन आ जाएगा। और इसे हम 5 मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। 5 मिनट बाद देखिए ये हमारा जो डो है थोड़ा सख्त हो गया है। अभी नारियल बनाने के लड्डू बनाने के लिए तैयार है। अब हाथ में घी लगाकर हम इसके छोटे-छोटे लड्डू बना लेंगे। बंगाल में तो इसके बहुत छोटे लड्डू बनाते हैं, लेकिन मैं थोड़े बड़े साइज के लड्डू बना रही हूँ। वहाँ पर इस साइज के लड्डू में 2 लड्डू बना देंगे, लेकिन मैं थोड़े बड़े साइज की बना रही हूँ।
से हम घी लगाकर अच्छे गोल गोल लड्डू तैयार कर लेंगे। देखिए यहाँ पर हमारा कढ़ाई में थोड़ा भी मिश्रण चिपका नहीं है, इसका मतलब हमारा पाक बहुत अच्छा बना था। दो नारियल में मेरा अठारह से बीस लड्डू बना है, अगर आप छोटे बनाएँगे तो और ज़्यादा बन जाएगा। कढ़ाई एकदम साफ़ है हमारी यहाँ पर। इस तरह मेरा नारियल का लड्डू तैयार है और
माता का भोग रेडी है।
आप भी इस तरह का लड्डू एक बार ज़रूर ट्राई करिए। चलिए इसे सर्व करते हैं। हमारा लड्डू का कलर भी बहुत अच्छा आया है और ये लड्डू गुड़ का ही बनाया जाता है, इसको चीनी से नहीं बनाया जाता है। और इसमें ना खोआ का इस्तेमाल होता है, बस सिंपल गुड़, चीनी और इलायची पाउडर डालकर इसका सिंपल लड्डू बनाया जाता है, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करिए और मेरे चैनल में अगर नए हो तो सब्सक्राइब करिए। Thank you.